राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Fertilizer ExperT में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे iffco के Npk 18 18 18 के बारे में। किसान भाइयों, इसके अंदर sulphur भी पहले से मौजूद है, तो आपको अपनी फसलों में यदि स्प्रे करना है तो इसके अंदर आपको नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और sulphur यानी कि चारों का कॉम्बिनेशन मिल जाता है। इसी के बारे में पूरी जानकारी डीपली मैं आपको देने वाला हूं कि इसे आपको किस समय पर अपनी फसल पर स्प्रे करना चाहिए, कितने बार करना चाहिए, क्या इसकी डोज है, क्या इसकी कीमत है, कौन-कौन सी फसलों में आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, सब कुछ ए टू जेड मैं पूरी जानकारी आपको देने की कोशिश करूंगा। यदि आप ड्रिप विधि से खेती करते हैं तो उसके बारे में भी अलग से आपको जानकारी दी जाएगी। कौन से खाद के साथ आप इसे मिला सकते हैं और किसके साथ आप इसे नहीं मिला सकते, ये सब भी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप पूरा देखें, तभी किसान भाइयों आप एक सही और अच्छी जानकारी ले पाएंगे। यदि अभी तक आपने अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो किसान भाई बात कर लेते हैं iffco के Npk 18 18 18 के बारे में। किसान भाई इसके अंदर नाइट्रोजन की मात्रा 18%, फास्फोरस की मात्रा 18% और पोटास की मात्रा इसके अंदर 18% दी गई है। जबकि किसान भाइयों इसके अंदर sulphur की मात्रा 6.1% भी दी गई है, यानी कि फोर इन वन ये हो गया है। इस फार्मूले का यदि आप उपयोग अपनी फसलों के ऊपर करते हैं तो यहाँ पर नाइट्रोजन आपकी फसल को लगातार हरा भरा बना करके रखेगा और ज़्यादा खाना बनाएगा, जिसकी वजह से क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ जाएगी और आपका पौधा जो है अच्छी तरीके से ग्रोथ किसान भाइयों कर पाएगा। दूसरा इसके अंदर आता है फास्फोरस। फास्फोरस होने की वजह से आपकी फसल जो है अच्छी तरीके से जड़ों का विकास करती है, जड़ें अच्छी तरीके से फैलती हैं और आपका पौधा जो है अच्छी तरीके से ग्रोथ करनी शुरू कर देता है। तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तीसरा किसान भाइयों इसके अंदर दिया गया है पोटास। पोटास का उपयोग यदि आप करते हैं अपनी फसलों के अंदर तो इससे दाना भराव अच्छी तरीके से होता है, फसल पर अच्छी तरीके से चमक बनी रहती है और आपके जो पौधे का तना होता है ये भी बहुत अच्छी तरीके से मजबूत रहता है। चौथा किसान भाइयों इसके अंदर दिया गया है sulphur. sulphur होने की वजह से किसान भाइयों जितनी भी हमारी दलहनी तिलहनी फसलें होती हैं इन्हें बहुत ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलता है। दलहनी फसलों में इसका कुछ ज़्यादा ही एक्स्ट्रा फ़ायदा आपको देखने को मिल जाएगा। sulphur होने की वजह से आपके खेत के अंदर फंगस का अटैक भी बहुत कम लगता है, मिट्टी की जो उर्वरता शक्ति होती है वह बढ़ जाती है और टिलरिंग करने में भी कहीं ना कहीं sulphur आपकी बहुत ज़्यादा अहम भूमिका निभाती है। तो इस तरीके से ये फोर इन वन हो जाते हैं। अब बात करते हैं किसान भाइयों किन किन फसलों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो किसान भाइयों तिलहनी फसलों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं, दलहनी फसलों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं और जितनी भी हमारी सब्जी वर्गीय फसलें होती हैं उन पर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। ओवरऑल कुल मिलाकर कहना यह है कि लगभग लगभग आप सभी फसलों पे इसका उपयोग कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों इसकी डोज की कि कितनी डोज आपको इसकी लेनी चाहिए और कितनी बार आप इसका स्प्रे कर सकते हैं।
किसान भाइयों, आप जब आपकी फसल की बुआई हो जाती है, बुआई रोपाई हो जाती है, तो रोपाई से लगभग 20 से लेके 40 दिन के बीच में आपको इसका पहला स्प्रे कर देना चाहिए और इसका उपयोग आप अपनी फसल पर दो बार कर सकते हैं। दूसरा स्प्रे किसान भाइयों, जब आपकी फसल फल और फूल बनाने योग्य हो जाती है तो फूल आने से कुछ दिन पहले आप इसका स्प्रे दोबारा कर सकते हैं। अब किसान भाई बात करता हूँ इसकी डोज की, तो आपको इसे लगभग एक किलोग्राम की मात्रा 200 लीटर पानी के अंदर अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आप इसका स्प्रे अपनी फसलों पे कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे और शानदार परिणाम किसान भाइयों आपको देखने को मिलने वाले हैं। अब किसान भाइयों बात करते हैं इसकी कीमत की, इसकी क्या कीमत है। तो इसे मार्केट में यदि आपको खरीदना है तो किसान भाई मार्केट में 80 से लेके 100 रुपये के आसपास बहुत आसानी के साथ मिल जाता है। इसे आप किसी भी मतलब दुकान से खरीद सकते हैं या फिर ऑनलाइन यदि आप इसे खरीदना चाहते हैं तो iffco डॉट इन से आप इसे खरीद सकते हैं। और बहुत ही शानदार और बहुत ही अच्छे रिजल्ट किसान भाइयों आपको जो iffco का Npk 18 18 18 सल्फर युक्त खाद आ रहा है, बहुत ही अच्छे परिणाम निकाल करके दे पाएगा। बात कर लेता हूँ किस खाद के साथ आप इसे मिला सकते हैं और किसके साथ इसे नहीं मिला सकते। तो किसान भाइयों आप इसे किसी भी कीटनाशक या फंगीसाइड के साथ मिला सकते हैं, काफ़ी अच्छे रिजल्ट निकाल करके दे सकता है। यदि आपकी समझ में नहीं आ रहा है कि किस इंसेक्टिसाइड के या किस फंगीसाइड के साथ आप इसे नहीं मिला सकते तो कमेंट करें, मैं आपको तुरंत बताने की कोशिश करूंगा कि आप इसे किसके साथ मिलाएंगे या फिर नहीं मिलाएंगे। बोरोन खाद के साथ आपको इसे कभी भी मिक्स नहीं करना चाहिए। जो किसान भाई ड्रिप विधि से सिंचाई करते हैं उन किसान भाइयों की जो डोज की मात्रा होगी वो दो से लेकर ढाई किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसे ड्रिप विधि से चला सकते हैं और बहुत ही शानदार और अचंभनीय रिजल्ट किसान भाइयों आप प्राप्त कर सकते हैं।